ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕਮ ਵੀਰੋ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ? ਵੀਰੋ, ਇੱਕ Hindu ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਲ ਸਪੀਕਰ ਬੜੇ ਮਸ਼ਹੂਰ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੋਗੇ, ਅਵੇਦਾ ਅਯੋਧਾ। ਉਹ ਵੀਰੋ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ khalsa raj ਦੇ ਬਾਰੇ, ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਸੁਨਹਿਰੀ ਦੌਰ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਭਿੰਡਰਾਂਵਾਲੇ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਵੀਰੋ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਮਾਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਖਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਸੋ ਚੱਲ ਕੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਆ।
खालसा मतलब प्योर, शुद्ध।
ਹੂੰ
ये कॉन्सेप्ट सारे रिलीजन में है। हिंदुइज्म में राम राज्य का कॉन्सेप्ट है, इस्लाम में इस्लामिक स्टेट का कॉन्सेप्ट है, Sikhism में खालसा का कॉन्सेप्ट है। तो जिस दिन गुरु गोविंद सिंह जैसा प्योर कोई Sikh आ जाएगा, वो खुद ही राजा बन जाएगा।
ਹੂੰ
1984 ਚ ਬਲੂ ਸਟਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਮੁਲਕ ਪ੍ਰਤੀ ਇਹ ਫਰਕ ਆਇਆ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸੀਂ ਸੈਕੰਡ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਆ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ?
असंतुष्टि तो वहां के युवा में दिखाई पड़ती है। उसको फिर से याद आता है कि यार हमारे साथ ऐसा हुआ वैसा हुआ, और चौरासी तो खैर लोग भुला ही नहीं पाते। अगर गुरु तेग बहादुर जी अपने लोगों को बचाने के लिए अपनी कुर्बानी दे सकते हैं, तो संत जरनैल सिंह भिंडरवाला, जिनको बहुत सारे लोग उधर बहुत मानते हैं, उनको भी बाहर आना ही चाहिए था।
ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ
उनको आना चाहिए था कि भाई
ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੋਲਡਨ ਟੈਂਪਲ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ।
एकदम उनको सरकार के समक्ष आना चाहिए था। वो वहां से बाहर निकल आते कि हमारे किसी भी आदमी को आप टच नहीं करोगे, हम आ रहे हैं, तो शायद, तो शायद बहुत कुछ रोका जा सकता था।
ਹੂੰ। ਆਰਐਸਐਸ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਅਸਿਮੀਲੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਆਰਐਸਐਸ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ Sikh Hindu ਦਾ ਹੀ ਪਾਰਟ ਬਣੇ। ਹੂੰ।
मैंने तो बड़े सारे सिखों को देखा, वो अंगूठी पहनते हैं। एक तरफ तो आपने पग बांध रखी है, आप Sikhism मान रहे हो, दूसरी तरफ आप अंगूठी पहन रहे हो, तो दोनों चीजों में विरोधाभास हो गया कि नहीं हो गया?
ਹੂੰ।
कोई जरूरत नहीं सिखों को किसी धर्म में एडजस्ट करने की, वो अपने आप में एक आदर्श है पूरी दुनिया में।
ਅੱਜ ਫੇਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਇੱਕ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਅੱਗ ਸੁਲਗ ਰਹੀ ਹੈ ਦੁਬਾਰਾ?
तनाव का माहौल तो पंजाब में मुझे भी दिखाई पड़ता है कि आने वाले समय में, और ये तनाव जनता की वजह से नहीं होगा, ये तनाव होगा राजनीति की वजह से। आज जो पंजाब की स्थिति है वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी गड़बड़ तो हो ही रही है। Hindu मुसलमान दोनों को सिखों से सीखना चाहिए, Sikhism से सीखना चाहिए। इनको ये उद्देश्य बनाना चाहिए कि जैसे सिखों में, पंजाबियों में कोई उनके गुरुद्वारे के बाहर भीख नहीं मांगता, ऐसी सामाजिक व्यवस्था हम भी पैदा करेंगे कि हमारे मंदिर और मस्जिद के बाहर खड़े होकर कोई भीख ना मांगे, हम भी देना सीखें।
आज के लोग कहते हैं अरे हम पढ़े लिखे लोग हैं, साइंटिफिक लोग हैं, हम धर्म को नहीं मानते। हाँ तो भीख भी तो मांग रहे हो। इतना सारा पैसा होने के बाद लोग सुसाइड कर रहे हैं।
ਹੂੰ।
सीसीडी के मालिक के पास कितना पैसा था भाई?
ਜੀ।
लोगों का सपना है कि भैया हम किसी तरह एक करोड़ रुपए कमा लें, वो दस हजार करोड़ रुपए का मालिक। तो जब मैं गुरु ग्रंथ जो जब मैं हरमंदिर साहब पहली बार गया, मैं तो जाता ही रहता हूँ लगातार, तो जब मैं गोल्डन टेम्पल पहली बार गया तो जैसे मैं एंटर किया और एंटर करके लेफ्ट मुड़ा, जो दान काउंटर है वहां पे लिखा है यहाँ माया का दान करें। वहां ये नहीं लिखा है यहाँ पैसा का दान करें, वहां ऊपर बोर्ड है यहाँ माया का दान करें, क्योंकि पैसा कभी आनंद हो ही नहीं सकता।
ਮੁੱਢ ਕਦੀਮ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦਾ ਸੱਤਾ ਦਾ ਤੇ ਵਪਾਰ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਰਿਹਾ। ਜੋ ਕੋਈ ਭਾਰਤ ਆਇਆ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਭਾਰਤ ਐਂਟਰ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਜੀਓ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਵੇਲੇ ਇਹ ਗੱਲ ਡਿਸਕਸ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਦੱਸਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖੇਤ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਖੇਤੀ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਹੋਂਦ ਕੱਲੀ ਪੰਜਾਬ ਤੱਕ ਸੀਮਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਅਸਰ ਵੈਸਟ ਤੱਕ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਵੀ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਦੇਸ਼ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਚਿਹਰਾ, ਵੱਡਾ ਨਾਂ ਅਵਧ ਓਝਾ ਸਰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਸਾਡੇ ਦਰਮਿਆਨ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਰ। ਪੰਜਾਬ ਅਵਧ ਓਝਾ ਦੇ ਲਈ ਕੀ ਹੈ?
पंजाब हिंदुस्तान की आत्मा है। जैसे अभी आपने शुरुआती लाइन बोली कि वो दरवाजा है हमारा शुरू से, मतलब हमारा सारा व्यापार जो उत्तरापथ जिसको हम कहते हैं, तक्षशिला जो यूनिवर्सिटी थी वो पाकिस्तानी पंजाब का ही हिस्सा थी।
ਹੂੰ। ਜੀ।
तो पंजाब हमारा दरवाजा है, आत्मा है भारत की, और खासकर खैबर पास जियोपॉलिटिकली बहुत इंपॉर्टेंट। तो जिसका भी पंजाब पर कब्जा रहा उसका सिल्क रूट पर कब्जा रहा, जिसका सिल्क रूट पे कब्जा रहा उसका सेंट्रल एशिया पे कब्जा रहा, जिसका सेंट्रल एशिया पे रहा उसका वेस्ट एशिया पे रहा।
ਹੂੰ।
तो एक तो ट्रेड, दूसरी प्रॉस्पेरिटी, तीसरा वॉरियर और चौथे हमारे गुरु लोग जिन्होंने पंद्रहवीं शताब्दी के बाद भारत को एक नई दिशा दी।
ਹੂੰ।
तो भारत तो हिंदुस्तान तो पंजाब के बिना संभव ही नहीं है।
ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਹੋਂਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਤੋਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਇਲਾਕਾ ਕਿਵੇਂ ਤਬਦੀਲ ਹੋਇਆ, ਟਰਾਂਸਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ?
दरअसल महमूद गजनी से पहले जितने इन्वेडर आए वो सब भारत का हिस्सा बन गए, तो ज्यादा दिक्कत नहीं हुई। लेकिन महमूद गजनी के से जो लोग आना शुरू, महमूद गजनी खुद एक हजार एडी से पहले शक, कुषाण वगैरह ये लोग आए, ये सब भारत का हिस्सा बन गए, भारत की संस्कृति का हिस्सा बन गए, तो कोई चुनौती नहीं हुई। महमूद गजनी से लूट मार की शुरुआत हुई।
ਹੂੰ।
महमूद गजनी, फिर उसके बाद तुर्क आए, फिर मोहम्मद, ये मोहम्मद गौरी आया, और ऐसे करते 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 तेरह सौ अट्ठानबे, थर्टीन नाइंटी एट तक पंजाब को सारा खामियाजा भुगतना पड़ा विदेशी आक्रमण का। अब 1398 की आप स्थिति इमेजिन करो कि इतने लोग मारे गए दिल्ली और पंजाब के रास्ते में।
ਜੀ।
तैमूर आया दिल्ली तक, उसके बाद वो वापस मारते हुए वापस गया। तो एक कहावत है कि necessity is the mother of invention, जहां आवश्यकता होगी वहां चीजें पैदा होगी।
ਜੀ।
तो 1398 तैमूर वो पीक है हिंसा का, आतंक का, लूट का, और तब उस पृष्ठभूमि में आते हैं हमारे गुरु नानक जी, और उन्होंने एक ओंकार सतनाम कि सब एक ईश्वर की संतान है, सब मिल के रहेंगे, नहीं तो सब ऐसे ही मारे जाएंगे।
ਹੂੰ।
और उनसे एक प्रथा शुरू हुई Langar की, क्योंकि खाना भाईचारे का प्रतीक है। जब आप एक साथ बैठ के खाते हैं तो आप भाई हैं। और वहीं से Sikhism की शुरुआत हुई और पंजाब के सशक्तिकरण की और भारत के रोशनी की शुरुआत हुई।
ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਭਾਰਤ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਾ ਭਾਰਤ, ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਤਬਦੀਲੀ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ?
और बहुत बड़ा डिफरेंस, गुरु नानक के पहले तो आतंक, हिंसा, लूटमार कुछ है ही नहीं पंजाब में उससे पहले। हाँ, उससे पहले प्राचीन काल में पंजाब है, मतलब जो एंशिएंट हिस्ट्री है पंजाब की वो भी बहुत स्ट्रांग है।
ਹੂੰ।
तब वो मौर्यों के कब्जे में था पंजाब का पूरा हिस्सा, फिर वो कुषाणों के कब्जे में रहा, लेकिन गुप्तों के बाद से लेकर और गुरु नानक देव जी तक पंजाब की स्थिति बहुत खराब थी, बहुत अंधकार हम कह सकते हैं पूरी तरह से। और गुरु नानक देव जी के आने के बाद फिर एक रोशनी की शुरुआत हुई और आज पंजाब की समृद्धि तो पूरी दुनिया में फेमस है।
ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਨੂੰ ਮੁਲਕ ਲਈ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ?
औरंगजेब ने एक बार गुरु गोविंद सिंह जी से कह पूछा, पूछा उसने कि आपके ये जो बंदे हैं ये बड़ी दाढ़ी और बड़ा बाल क्यों रखते हैं? तो उन्होंने कहा ये संत योद्धा है, सेंट वॉरियर।
ਹੂੰ। ਜੀ।
तो Sikhism का दो कंट्रीब्यूशन है जो ना तो भारत उससे ऊपर जा सकता है ना ये पूरी दुनिया जा सकती है। पहला कंट्रीब्यूशन ये है गुरु नानक देव जी से गुरु अर्जुन देव जी तक सामाजिक सांस्कृतिक सुधार, सब भाई है, एक मनुष्य की, एक ईश्वर की हम सब संतानें हैं।
ਹੂੰ।
ये पहला फेस है कि सब एक है, बाहर निकलो ये जाति पाति।
ਹੂੰ।
अगर आज हम Sikhism को पूरी तरह मान लें तो 10 साल में भारत सुपर पावर।
ਹੂੰ।
अगर भारत सरकार जो Sikhism की देन है, जो उसके सिद्धांत हैं, अगर उसको पूरी तरह वो फॉलो कर ले, और सब फॉलो कर सकते हैं, उसमें कुछ है ही नहीं।
आदि ग्रंथ में आधे दोहे हैं बाबा फरीद के और आधे दोहे हैं कबीरदास जी के।
ਜੀ।
तो वो कोई ये नहीं कह सकता कि ये हिंदुओं की है या मुसलमानों की, वो मानवता की है।
ਹੂੰ।
गुरु अर्जुन देव जी के बाद जब उनकी शहादत हुई और उसके बाद से एक अकाल तख्त का गठन हुआ और अधर्म के खिलाफ लड़ाई शुरू हुई, जो बार बार लोग कहते हैं ना मुसलमानों के खिलाफ, कोई मुसलमानों के खिलाफ लड़ाई नहीं शुरू हुई, अधर्म के खिलाफ कि अगर राज्य राज्य अगर ज्यादती करेगा, राज्य अगर बदमाशी करेगा तो हम लड़ेंगे।
ਹੂੰ। ਹੂੰ।
और उसका जो पीक पहुंचा वो गुरु गोविंद सिंह साहब तक पहुंचा।
ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਟੋਕ ਰਿਹਾ, ਅਕਸਰ ਚਰਚਾ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਇਸਲਾਮ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਹੈ, ਮੁਗਲਾਂ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਹੈ, ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਤੇ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਅਧਰਮ ਦੀ ਲੜਾਈ ਸੀ, ਥੋੜਾ ਇਹਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰੋ ਗੱਲ।
हाँ, ये मानवता की लड़ाई है। जब राजा फेल करेगा तो संत तलवार उठाएगा।
ਹੂੰ।
ज, ये ये इस इस दुनिया का, इस समाज का नियम है, कोई एक घटना नहीं है। भगवान कृष्ण ने तलवार उठाई।
ਜੀ।
जब जब राजा फेल करेगा, जब दुनियावी राजा फेल करेंगे तो संतों को तलवार उठानी ही पड़ेगी। और संतों की तलवार किसी धर्म के लिए नहीं उठती कि हम मुसलमानों को मारेंगे, हम हिंदुओं को मारेंगे।
ਹੂੰ।
तो वही मैं कह रहा था कि जब गुरु गोविंद सिंह जी से उसने पूछा कि आपके ये योद्धा ये क्या रखते हैं दाढ़ी बाल, तो उन्होंने कहा ये संत योद्धा है, ये मानवता और धर्म की लड़ाई के लिए लड़ रहे हैं, इसलिए ये संत भी हैं और योद्धा भी हैं।
ਹੂੰ।
तो Sikh बेसिकली एक संत योद्धा है। और सिखों को भी ये बात समझनी चाहिए, उनका जो जिम्मेदारी है, उनकी जो दायित्व है दुनिया के प्रति। मैं तो बार बार क्लास में जब भी मैं वाजीराम में क्लास लेता था या जहां भी लेता हूं, मैं कहता हूं यार पूरी दुनिया को सिखों से सीखनी चाहिए, मुझे एक Sikh भिखारी लाके दिखाओ। जब वो कौम अपने आप को इतना उठा सकती है, आगे बढ़ा सकती है, पूरी दुनिया में तो बिजनेस पे उनका कब्जा है, आप कहीं भी चले आओ।
ਹੂੰ।
मैं बंगला साहिब गुरुद्वारे ठंडक में जब जाता हूं तो वहां सब लाइन लगा के खड़े हैं कंबल लेने के लिए, खाना लेने के लिए, उसमें कोई सरदार नहीं है। ये जो इस देश के Hindu हैं, मुसलमान हैं, इनको सिखों से सीखना चाहिए कि भैया तुम इतने प्रॉस्परस कैसे हो। कमाना जानते हैं, बांटना जानते हैं। तो जिस कौम को कमाना, अपनी मेहनत का कमाना और फिर अपनी मेहनत का बांटना, यहां लोग अपने भाई को नहीं खिला पा रहे, अपने परिवार में नहीं खिला पा रहे, अपने माँ बाप को ओल्ड एज होम में रख रहे हैं।
ਹੂੰ।
तो अगर उस समाज का, उस धर्म का अध्ययन किया जाएगा तो बहुत सारी बातें बाहर निकल कर आएंगी। और Sikhism का सिद्धांत कि गुरु होना चाहिए, वही पूरा उनका जो बेसिक सिद्धांत है वो यही है कि हमारी आदि गुरु, आदि ग्रंथ वो फाइनल ग्यारहवीं गुरु है, लेकिन उसको एक्सप्लेन करने के लिए, समझाने के लिए, क्योंकि वो तत्व ज्ञान है, मेटाफिजिक्स है, वो हर आदमी नहीं समझ पाएगा, तो उसको समझाने के लिए एक फिजिकल गुरु सबको ढूंढना ही चाहिए।
ਹੂੰ।
और अगर ऐसा हुआ भारत में तो हम अगले दस साल में एक बहुत अच्छी स्थिति में पहुंच जाएंगे।
1984 ਚ ਬਲੂ ਸਟਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਮੁਲਕ ਪ੍ਰਤੀ ਇਹ ਫਰਕ ਆਇਆ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸੀਂ ਸੈਕੰਡ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਆ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ। ਗਲਾਂ 'ਚ ਟਾਇਰ ਪਾ ਕੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਘਟਨਾ ਸੀ ਸਿੱਖ ਤੇ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਦੀ।
नहीं, वो तो बहुत बड़ी घटना थी, मतलब उस घटना से तो बिल्कुल इनकार नहीं किया जा सकता। और मैं उस वक्त खैर तमिलनाडु में था, मैं तो इधर था नहीं नॉर्थ में, लेकिन हमारे नॉर्थ में जो हमारे दोस्त थे वो ज़्यादातर लोग हमारे ही घर में थे। जैसे हमारे सुरेंद्र सिंह सलूजा, हमारे चाचा जी हैं दीपनारायण पांडे, वो अच्छे पॉलिटिकल लीडर थे, तो वो लोग दीपनारायण पांडे जी के घर में ही सारे लोग थे।
ਜੀ।
और जिस तरह से चौरासी के दंगे हुए सिखों के खिलाफ, वो दंगों ने ये साबित किया कहीं ना कहीं, क्योंकि हत्यारा तो किसी कौम का है नहीं। मैं तो क्लास में कहता हूं कि भाई अगर सिखों, अगर सतवंत सिंह बेअंत सिंह ने इंदिरा गांधी को मारा, तो आप मानते हैं कि सरदार सिखों ने इंदिरा गांधी को मारा, तो फिर राजीव गांधी को भी तो तमिलों ने मारा।
ਹੂੰ।
उसके लिए तो खैर इस देश को रिपेंट करना ही चाहिए, हर आदमी को माफी मांगनी ही चाहिए और सरकार को भी उसमें। लेकिन उसमें एक, एक पॉइंट बहुत प्यारा है, वो भी है। गुरु तेग बहादुर जी से जब कहा गया, मैं गुरु तेग बहादुर जी का इंस्टेंस ले रहा हूं उससे, कि जब गुरु तेग बहादुर जी से कहा गया कि भाई आप अगर धर्म परिवर्तन के मामले में आगे आओगे तो हम आप पर कार्रवाई करेंगे, उन्होंने कुर्बानी दी अपनी।
ਜੀ। ਹੂੰ। ਬਿਲਕੁਲ।
ऐसे ही अगर गुरु तेग बहादुर जी अपने लोगों को बचाने के लिए अपनी कुर्बानी दे सकते हैं, तो संत जरनैल सिंह भिंडरवाला, जिनको बहुत सारे लोग उधर बहुत मानते हैं, उनको भी बाहर आना ही चाहिए था।
ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ।
उनको आना चाहिए था कि भाई
ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੋਲਡਨ ਟੈਂਪਲ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ।
एकदम उनको सरकार के समक्ष आना चाहिए था, उनको दिल्ली आना चाहिए था। अगर वो बाहर आ जाते, वो वहां से बाहर निकल आते कि हमारे किसी भी आदमी को आप टच नहीं करोगे, हम आ रहे हैं, तो शायद, तो शायद बहुत कुछ रोका जा सकता था शायद।
ਹੂੰ।
तो एक पक्ष ने तो गलती की ही की, लेकिन दूसरे पक्ष ने यह गलती की कि उसे सरकार के आदेश को मानना चाहिए था। सरकार के आदेश को ना मानने का मतलब होता है कि आप सरकार से बड़े हो गए हो, आप सरकार से बड़ा ओहदा वो कर रहे हो।
ਹੂੰ। ਹੂੰ।
तो कांग्रेस ने वो एक मिस्टेक तो की ही थी, और कांग्रेस के साथ साथ इस देश के लोगों ने भी की थी, क्योंकि सिखों का योगदान कहाँ नहीं है, सेना में है, बिजनेस में है, व्यापार में है। और जब भी इस देश में कोई आपदा आती है, दुनिया में आती, मैं तो कहता हूँ दुनिया में आपदा आती, तो सिख सबसे पहले खड़े हो जाते हैं आके कि साहब हम ये काम कर रहे हैं, हम बांट रहे हैं, हम खाना दे रहे हैं, हम कपड़ा दे रहे हैं। तो आदमी को लगना चाहिए कि नहीं, हम जब परिवार में साथ में रहते हैं तो उसको लगना चाहिए कि ये मेरा भी परिवार है और लोग हमारे साथ भी खड़े हैं।
ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਭਿੰਡਰਾਂਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਰਾਈਜ਼ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ?
अब राजनीति में अक्सर संत आ जाते हैं, उन्हें नहीं आना चाहिए। मैं तो कई सारे संतों का नाम नहीं लूंगा जो आधुनिक भारत में भी राजनीति में हैं।
ਹੂੰ
संतों को सीकरी से क्या काम? बड़ी कहावत है कि ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ सीकरी से क्या काम, मतलब हम हम राजनीति में क्यों हैं?
ਹੂੰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਹ ਹਿੰਦੂਇਜ਼ਮ 'ਚ ਵੀ ਟ੍ਰੈਂਡ ਆਇਆ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੌਜੂਦਾ ਪੋਲਿਟਿਕਸ 'ਚ ਤਾਂ ਕਿੰਨੇ ਹੀ ਸੰਤ, ਯੋਗੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਤਾਂ ਸੰਤ ਸੀਗੇ ਤੇ ਉਹ ਪੋਲਿਟਿਕਸ 'ਚ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਆ ਰਹੇ।
हाँ नहीं, योगी जी को तो फिर वही करना पड़ा, योगी जी को तलवार फिर उठानी पड़ी क्योंकि दुनियावी शासक फेल हो गए, तो अब वो अपनी संत वाली योद्धा वाली भूमिका अदा कर रहे हैं। और
ਮੌਜੂਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਉਹ ਦੌਰ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਲੰਬਾ ਦੌਰ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਲਹਿਰ ਰਹੀ, ਹਥਿਆਰਬੰਦ ਲਹਿਰ, ਫਿਰ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਔਰ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ। ਅੱਜ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਇੱਕ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਅੱਗ ਸੁਲਗ ਰਹੀ ਹੈ ਦੁਬਾਰਾ?
नहीं, इससे पहले मैं एक बात यह कहना चाहूंगा कि पंजाब में जो भी अराजकता पैदा हुई उसको पंजाबियों ने ही दबाया।
ਹੂੰ
सबसे बड़ी बात यह है, ऐसा नहीं कि बाहर के लोगों ने उसे जाके दबाया। पंजाब में अगर अराजकता पैदा हुई तो सिखों ने, पंजाबियों ने ही उसको कंट्रोल किया, उन्होंने ही उसको नियंत्रण लिया, उन्होंने फिर अपनी देशभक्ति साबित की कि ठीक है यार, कोई बात नहीं, हम इस रास्ते पर नहीं जाएंगे। आज जो पंजाब की स्थिति है वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी गड़बड़ तो हो ही रही है। एक तो नशा सबसे ज्यादा बढ़ रहा है बच्चों के लिए, और एक तनाव का माहौल तो पंजाब में मुझे भी दिखाई पड़ता है कि आने वाले समय में, और यह तनाव जनता की वजह से नहीं होगा, यह तनाव होगा राजनीति की वजह से, क्योंकि सबको, हाँ बिल्कुल, कहीं ना कहीं हर आदमी को उस सोने के कटोरे पर अपने आप को कब्जा रखना है, तो राजनीति के चक्कर में वहां का माहौल गड़बड़ाएगा और उसका शिकार वहां की जनता होगी।
ਹੂੰ ਸਭ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਕੀ ਹੈ? ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਕੁਝ ਨੀਅਰ ਫਿਊਚਰ 'ਚ ਕੁਝ ਵੱਡਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ?
नहीं, मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं पंजाब जाता हूं, चंडीगढ़ जाता हूं, लुधियाना जाता हूं, तो एक असंतुष्टि तो वहां के युवा में दिखाई पड़ती है। उसको फिर से याद आता है कि यार हमारे साथ ऐसा हुआ वैसा हुआ, और चौरासी तो खैर लोग भुला ही नहीं पाते, बहुत सारे लोग हैं जो चौरासी को भुला ही नहीं पाते क्योंकि उसमें से बहुत सारे भुक्तभोगी भी रहे होंगे उस दंगे के, उनके रिश्तेदार बाहर भुक्तभोगी रहे होंगे। तो कहीं ना कहीं पंजाब का एक अच्छा जनमानस उस अपने आप को उससे जोड़ता है कि साहब हमारे साथ गलत हुआ था। लेकिन अभी जो परिस्थितियां हैं वो मैं बस मुझे एक ही चीज दिखाई पड़ रही है कि राजनीति के चक्कर में हर आदमी उस पर अपना कब्जा रखने के चक्कर में उस पुरानी बातों को फिर से उठाएगा और उस परिस्थिति में पंजाब की स्थिति खराब हो सकती है।
ਇਹਦਾ ਅਸਰ ਭਾਰਤ ਤੇ ਕੀ ਪੈਂਦਾ? ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਵਿਗੜਦੇ ਆ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਤਬਦੀਲੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਕੁਝ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਮੁਲਕ ਤੇ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਉਹਦਾ?
नहीं, निश्चित तौर पर पड़ेगा। पंजाब तो मैंने कहा ना आत्मा है भारत की, अगर पंजाब पे कुछ होगा तो भारत पर तो असर पड़ेगा ही पड़ेगा, चाहे वो हम राजनीति के रूप से देखें, आर्थिक रूप से देखें, हम जियोपॉलिटिक्स के रूप में देखें, पंजाब में अगर हलचल होगी तो पूरे भारत पर उसका असर पड़ेगा, उससे तो बचा ही नहीं जा सकता है।
ਹੂੰ
लेकिन अभी समय है, अगर सरकारें अभी भी जागृत हो जाएं और थोड़ा सा अटेंटिव होकर उधर काम करें तो चीज़ों को बहुत हद तक संभाला जा सकता है।
ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਤਾਬਕ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਸਿੱਖਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਕੀ ਨਜ਼ਰੀਆ?
बीजेपी तो मुझे लगता है कि चूंकि कल्चरल रूप से पार्टी अपने आप को भारत की संस्कृति से जोड़ती है, तो वो सांस्कृतिक रूप से सरदारों को वही सम्मान देती है, सिखों को, पंजाबियों को, जो सम्मान वो डिजर्व करते हैं। मतलब मैं तो प्रधानमंत्री जी को देखता हूं कि मतलब जो प्रधानमंत्री जी हैं या हमारे ही स्टेट के योगी जी हैं, तो आ, ऐसा कोई फंक्शन नहीं होता सिखों का, सरदारों का, पंजाबियों का, जिसमें वो खुद पार्टिसिपेट ना करते हो।
ਹੂੰ
और पूरा, पूरी बीजेपी पार्टी, पूरा नेतृत्व उनका ये स्वीकार करता है कि भाई, मेरे ख्याल से 25 दिसंबर को उन्होंने डिक्लेयर भी कर दिया।
ਹੂੰ
25 दिसंबर से लेकर जो 28 दिसंबर शहादत है गुरु गोविंद सिंह, हाँ।
ਜੀ ਹੂੰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਕਨਫਲਿਕਟ ਹੋਇਆ। ਸਿੱਖ ਐਕਸੈਪਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਵੀਰ ਬਾਲ ਦਿਵਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਬਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਬਾਬੇ ਨੇ ਸਾਡੇ।
हम्म।
ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਅਗਲਾ ਮੇਰਾ ਇਹੀ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਬੀਜੇਪੀ ਜੋ ਵੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਿੱਖਾਂ 'ਚ ਐਕਸੈਪਟੇਬਿਲਿਟੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਉਹਦੇ ਲਈ?
राजनीतिक पार्टियां जब कोई काम करती हैं तो जनता के मन में हमेशा ये बात पैदा होती कि राजनीति कर रहे हैं। रा, राजनीतिक दलों का एक सबसे बड़ा पहलू ये है, कोई काम अगर राजनीतिक दल करेगा, राजनीतिक राजनेता करेगा, तो अगला आदमी यही सोचेगा कि ये हमें बहलाने की कोशिश कर रहे हैं या हमें जीतने की कोशिश कर रहे हैं या हमें अपने साथ मिलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन वो सब तो खैर राजनीति का हिस्सा है ही है। पर मैंने ये देखा है कि बीजेपी के अंदर सिखों को लेकर और Sikhism को लेकर बहुत सम्मान है, बहुत ज़्यादा सम्मान है।
ਇਹ ਵਧੂਗਾ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹਦਾ ਅਸਰ ਪਊਗਾ? ਬੀਜੇਪੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ?
बीजेपी को उसके लिए थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि ग्राउंड लेवल पर अभी उनकी उतनी अच्छी पकड़ नहीं है।
ਇੱਕ ਜਨਰਲ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨ ਹੈ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਿੱਖ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਰਐਸਐਸ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਅਸਿਮੀਲੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਆਰਐਸਐਸ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖ Hindu ਦਾ ਹੀ ਪਾਰਟ ਬਣੇ। ਧਾਰਾ 25 ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੱਡਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੇਸਾਧਾਰੀ Hindu ਨਹੀਂ ਆ, ਅਸੀਂ ਵੱਖਰੀ ਕੌਮ ਆ। ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਨਫਲਿਕਟ ਬਹੁਤ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਚੱਲਦਾ ਆ ਰਿਹਾ। ਆਰਐਸਐਸ ਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਸਿੱਖਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕੀ ਹੈ?
इसका जवाब बड़ा प्यारा सा है कि बाबा नानक सूफी फकीर ऐसे कुछ करके लाइन है, मुसलमानों का पीर, Hindu का संत, मुसलमानों का पीर।
ਹੂੰ
कोई जरूरत नहीं सिखों को किसी धर्म में एडजस्ट करने की, वो अपने आप में एक आदर्श है पूरी दुनिया में।
ਹੂੰ
जैसे बहुत सारे लोग करते हैं ना, हम इनको एडजस्ट कर ले, हम इनको एडजस्ट कर ले, मैं कहता हूं जरूरत ही क्या है। अगर एडजस्ट ही करना होता, वो एक धारा के वजह से पैदा हुए। जब पंद्रहवीं शताब्दी में जिस वक्त Sikhism पैदा हुआ, अराजकता पैदा हुई, अनार्की पैदा हुई, कुछ भी नहीं है भारत में, कोई राजनीतिक सत्ता नहीं है भारत में। जिस वक्त गुरु नानक देव जी साहब आते हैं उस वक्त भारत में कोई राजनीतिक सत्ता नहीं है। और Sikhism पैदा हुआ एक बड़े नोबल सिद्धांतों पर। गुरुद्वारा साहिब बना, हरमंदिर साहिब बना। वो जो हिंदुइज्म और मुसलमानों की जो कुरीतियां थी उनको साइड करके एक नई धारा का जन्म हुआ। तो जब वो कुरीतियों के खिलाफ एक नई धारा का जन्म हुआ तो वो धारा और मजबूत की जानी चाहिए।
ਹੂੰ।
क्या जरूरत है कि उसे इधर एसिमिलेट कर लें, उसे उधर एसिमिलेट कर लें, ये हमारे रिश्तेदार ये उनके रिश्तेदार, इसकी कोई जरूरत नहीं। Sikhism को जिस जिस धारा के साथ वो पैदा हुआ, जिन चीजों के साथ वो पैदा हुआ, और ये बात सिखों को भी माननी चाहिए। मैंने तो बड़े सारे सिखों को देखा, वो अंगूठी पहनते
ਹੂੰ। ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ।
बिल्कुल। अरे गुरु गुरु हमारा कह रहा है कि भाई हुक्म, गुरु नानक देव जी का जो कई सारे शब्द उन्होंने इस्तेमाल किए उसमें से एक वर्ड है हुक्म, कि सब कुछ हुक्म है, परमात्मा की महिमा है, फिर उस महिमा को कौन बदलेगा?
ਜੀ। ਜੀ।
जब वो कह रहे हैं कि भाई एक तरफ तो आपने पग बांध रखी है, आप Sikhism मान रहे हो, दूसरी तरफ आप अंगूठी पहन रहे हो, तो दोनों चीजों में विरोधाभास हो गया कि नहीं हो गया?
ਹੂੰ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਜੇ Hindu ਜਿਸ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਮੰਨਦਾ ਉਹ ਮੰਨੇ, ਉਹ ਪੱਕਾ ਰਵੇ, ਸਿੱਖ ਦੀ ਆਈਡੀਓਲੋਜੀ 'ਚ ਸਿੱਖ ਪੱਕਾ ਰਵੇ ਔਰ ਦੋਨੋਂ ਨਾਲ ਪੈਰਲਲ ਚੱਲਣ।
और दोनों को, ये Hindu मुसलमान दोनों को सिखों से सीखना चाहिए, Sikhism से सीखना चाहिए। इनको ये उद्देश्य बनाना चाहिए कि जैसे सिखों में, पंजाबियों में कोई उनके गुरुद्वारे के बाहर भीख नहीं मांगता, ऐसी सामाजिक व्यवस्था हम भी पैदा करेंगे कि हमारे मंदिर और मस्जिद के बाहर खड़े होकर कोई भीख ना मांगे, हम भी देना सीखें, ये सीखना चाहिए।
ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਿਆ ਸੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰੋਸਪੈਰਿਟੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਜਿੰਨੇ ਇਨਵੇਡਰਸ ਆਏ ਉਹ ਪ੍ਰੋਸਪੈਰਿਟੀ ਲਈ ਆਉਂਦੇ ਸੀ, ਲੁੱਟਣ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ। ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਇੰਨੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਿਉਂ ਹੋ ਗਈ? ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਸੁਸਾਈਡ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਖੇਤੀ ਪ੍ਰੋਫਿਟੇਬਲ ਨਹੀਂ ਰਹੀ। ਇੱਥੋਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕਿਵੇਂ ਕੱਢਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ?
एग्रीकल्चर जो है वो दो चीजों पे डिपेंड करती है। पहली चीज डिपेंड करती है सरकार के रोल पे, क्योंकि वो परमानेंट एम्प्लॉयमेंट नहीं देती,
ਜੀ।
वो सिर्फ साल के चार महीने एम्प्लॉयमेंट देती है और साल के चार महीने इनकम भी देती है।
ਜੀ।
अब जितने भी, और भारत एक एग्रीकल्चरल कंट्री है, मौर्य साम्राज्य ने क्या किया, और एग्रीकल्चर हमारी बेस है, फंडामेंटल है, फाउंडेशन है। तो मौर्य साम्राज्य जो ताकतवर बना उसकी सबसे बड़ी वजह यह थी कि उसने एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चरिस्ट को बहुत प्रमोट किया। और किसानों को तीन चीज से बचाया जाता है, एक तो मनी लेंडर से बचाया जाता है, क्योंकि भाई उसके पास पैसे का सोर्स नहीं है तो वो पैसा लेने के लिए फाइनली भागेगा मनी लेंडर के पास।
ਹੂੰ। हम्म।
भाई किसान है, उसकी बीवी बीमार हो गई, तो जब तक वो बैंक से लोन पास कराएगा तब तक तो बीवी उसकी मर जाएगी। तो हर किसान का जो चीपेस्ट ऑप्शन होता है वो होता है मनी लेंडर।
हम्म, आड़ती बोलते हैं हम जिसे।
हाँ, मनी लेंडर।
हम्म।
ਵੀਰੋ, khalsa raj, khalsa raj ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਦੌਰੇ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਿੱਖ ਅੱਜ ਵੀ ਮਾਣ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਆ। ਤੋ ਹੈ ਵੀ ਮਾਣ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਹੀ ਦੌਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਐਸੇ ਐਸੇ ਕਾਰਨਾਮੇ ਕੀਤੇ, ਹਰ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਐਸਾ ਚੱਲੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਲਣ ਕੀਤਾ। ਹਰ ਧਰਮ ਦੇ ਵੀਰੋ, ਮੁਸਲਮਾਨ, ਈਸਾਈ, Hindu, ਈਵਨ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਧਰਮ ਦੌਰੇ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਸੀ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਹਰ ਧਰਮ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਸਤਿਕਾਰ ਦਿੰਦੇ ਸੀ, ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਉਹ ਬੜਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਜਿ- ਜਿੰਨਾ ਸੋਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਤੇ ਲਾਇਆ, ਓਨਾ ਹੀ ਸੋਨਾ, ਓਨੇ ਹੀ ਪੈਸੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਤੇ Hindu ਵੀਰ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੰਦਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਹਰ ਤਬਕੇ, ਹਰ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸੀ khalsa raj ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਸੀ। ਅੱਜ ਵੀ khalsa raj ਨੂੰ ਸੁਨਹਿਰੀ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਵੈ। ਹਰ ਧਰਮ ਦੇ ਲੋਕ ਉਸ ਨੂੰ, ਪੁਰਾਣੇ ਬਾਬਿਆਂ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਸੁਣੋ, ਆਪਣੇ ਦਾਦੀ ਦਾਦਿਆਂ ਕੋ, ਤੇ ਉਹ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਬੜਾ ਇੱਕ ਸੁਨਹਿਰਾ ਦੌਰ ਸੀ, ਬੜੀ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਸੀ ਹਰ ਬੰਨੇ। ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ Hindu ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਲ ਸਪੀਕਰ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਭਿੰਡਰਾਂਵਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਆਸਤ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਵੀਰੋ, ਸੰਤ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ, ਮੈਂ ਗਲਤ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਿ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਭਿੰਡਰਾਂਵਾਲੇ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗੇ। ਉਹ ਤੇ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰਕ ਆਪਣਾ ਸਪਸ਼ਟ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਨੁਕਤਾ ਉਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਡਟੇ ਹੋਏ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਆਫਰ ਹੋਈ ਪੈਸੇ ਦੀ, ਵੱਡੇ ਅਹੁਦੇ ਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅਸੂਲਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਭਿੰਡਰਾਂਵਾਲੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜੰਗ ਸੀ ਉਹ ਕਿਸੇ ਤਾਕਤ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਬਲਕਿ ਅ- ਅਸੂਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੰਗ ਸੀ। ਤੇ ਅਸੂਲਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀਰੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੀ। ਵੀਰੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ, ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਕੀਮਤੀ ਰਾਏ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਨਾ। ਆਪਣਾ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।